हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel RS NOTES पर, और आशा करता हूं दोस्तों आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आपका हरियाणा पुलिस सब इंस्पेक्टर का दोस्तों एग्जाम होने जा रहा है और उसके लिए हम आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट haryana Gk का मॉक टेस्ट दोस्तों लेके आए हैं। इस मॉक टेस्ट में आपको पूरे के पूरे 50 प्रश्न मिलेंगे। ये 50 प्रश्न जो हैं दोस्तों हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम पर आधारित होंगे। दोस्तों चूंकि ये एक मॉक टेस्ट होगा तो साथ ही साथ अपने जवाब देते चलिएगा और अंत में हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपके 50 में से कितने जवाब दोस्तों सही मिले। तो दोस्तों आइए पहले प्रश्न से जो है शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, बलबन ने मेवातियों के विद्रोह को किस प्रकार दबाया था? तो बलबन ने जो है दोस्तों भयंकर कत्लेआम करवाकर, जंगलों को कटवाकर और मेवात क्षेत्र में दुर्ग बनवाकर जो है बलबन ने मेवातियों के विद्रोह को दबाया था। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, पूर्वोक्त सभी। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, अगले प्रश्न देखिए। दूसरा प्रश्न, मोरनी हिल्स हरियाणा के किस जिले में स्थित है? मोरनी हिल्स हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों मोरनी हिल्स जो है वो आपको पता होना चाहिए पंचकुला जिले में है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों कि विष्णु और लक्ष्मी की मूर्तियां कैथल के किस देवालय में प्रतिष्ठित हैं? ऑप्शन आपके काशीपुरी, आनंदपुरी, सरदापुरी या इनमें से कोई नहीं। तो ये है दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काशीपुरी देवालय में। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए कि हरियाणा का कौन सा जिला किसी भी राष्ट्रीय राजमार्ग से जुड़ा हुआ नहीं है? दोस्तों ये नहीं है महेंद्रगढ़ जिला। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें। महेंद्रगढ़ जिला जो है किसी भी राष्ट्रीय राजमार्ग से जुड़ा हुआ नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों कि हरियाणा में एटलस उद्योग कहाँ पर स्थित है? हरियाणा में एटलस उद्योग जो है दोस्तों कहाँ पर है? ऑप्शन आपके सोनीपत, गुड़गांव, हिसार, पंचकुला। तो सबको पता होना चाहिए दोस्तों एटलस साइकिलें जो बनती हैं वो बनती हैं सोनीपत जिले में। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। ठीक है, आगे दोस्तों देखिए प्रश्न कि हल्के कंगन को क्या कहा जाता है जिसे स्त्रियां अपनी कलाई में पहनती हैं? तो हल्के कंगन को कहा जाता है दोस्तों कांगनी। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है, कांगनी कहा जाता है।
ठीक है, आगे देखिए दोस्तों कि हरियाणा राज्य में गणेश चतुर्थी कब मनाई जाती है? हरियाणा राज्य में गणेश चतुर्थी जो है दोस्तों मनाई जाती है भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, याद रखें मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। आगे है प्रश्न कि मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए, ये शब्द किसने कहे थे? ऑप्शन नेकीराम शर्मा, छज्जूराम, लोकमान्य तिलक या कोई नहीं। तो ये कहे थे दोस्तों नेकीराम शर्मा जी ने। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए कि हरियाणा के किस प्राचीन नगर का नाम सर्पदमन है? तो ये है दोस्तों सफीदों का। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए कि विजेंद्र सिंह बेनीवाल का संबंध किस खेल से है? तो विजेंद्र सिंह बेनीवाल का संबंध जो है दोस्तों वो है बॉक्सिंग से। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, याद रखें दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए कि यक्ष यक्षिणियों की मूर्तियां हरियाणा के किस क्षेत्र से प्राप्त हुई थी? तो दोस्तों यक्ष यक्षिणियों की मूर्तियां जो हैं हरियाणा में पलवल से प्राप्त हुई हैं, बादस से और तीन से, तीनों जगह से प्राप्त हुई हैं। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब है, ये सभी। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, Haryana power generation corporation limited या एच पी जी सी एल जिसे कहा जाता है की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी दोस्तों उन्नीस सौ सतानवे में। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है, याद रखें दोस्तों। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न कि निम्न में से हरियाणा का प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है? तो हरियाणा का प्रसिद्ध लोक नृत्य जो है दोस्तों वो है धमाल। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें। बाउल जो है दोस्तों वो असम का है, यक्षगान कर्नाटक का है और बिहू असम का है दोस्तों, याद रखें। ठीक है, और धमाल जो है वो हरियाणा का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। आगे मिहिर भोज के समय हरियाणा का कौन सा शहर घोड़ों के व्यापार का बड़ा केंद्र था? तो घोड़ों के व्यापार का बड़ा केंद्र था दोस्तों पेहवा। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें दोस्तों।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए कि हरियाणा राज्य सहकारी आवास परिसंघ की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों ये की गई थी, याद रखें, 7 सितंबर 1973 को। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है, 7 सितंबर 1973। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए दोस्तों कि 1220% वृद्धि की दृष्टि से राज्यों या केंद्रशासित प्रदेशों में हरियाणा कौन से स्थान पर है? तो दोस्तों ये है 12वें, 13वें, 14वें, 16वें। तो इसका जवाब होगा दोस्तों 16वें स्थान पर। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों सभी के सभी। आगे हरियाणा के किस शहर में कल्पना चावला की याद में मेडिकल कॉलेज खोला गया है? तो ये खोला गया है दोस्तों करनाल। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें दोस्तों। ठीक है, करनाल में ही कल्पना चावला का जन्म हुआ था, ये भी याद रखेगा। और 1 फरवरी 2003 को कोलंबिया विमान में इनकी मृत्यु हो गई दोस्तों अंतरिक्ष से आते समय, ये भी याद रखिएगा, 1 फरवरी 2003 को। आगे बढ़ते हैं, हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले के किस शहर में तरल नाइट्रोजन प्लांट स्थित है? तो ये दोस्तों नारनौल में। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें नारनौल में। ठीक है, आगे है प्रश्न कि हरियाणा में थारी पेंशन थारे पास योजना कब शुरू की गई थी? तो ये शुरू की गई थी दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, 4 अगस्त 2015 को, ऑप्शन सी। आगे देखिए, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। हरियाणा की बेटी को सलाम राष्ट्र के नाम योजना किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों ध्वजारोहण से। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो गया, याद रखें। आगे देखिए प्रश्न, मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली का जन्म हरियाणा किस जिले में हुआ था? मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली का जन्म जो है दोस्तों हरियाणा के पानीपत जिले में हुआ था, याद रखें, ऑप्शन बी। ठीक है, बार बार पूछा जाता है दोस्तों ये क्वेश्चन, याद रखिएगा। आगे भूतेश्वर महादेव मंदिर हरियाणा के किस शहर में स्थित है? तो ये है दोस्तों जींद में, ऑप्शन बी। ठीक है, आगे है प्रश्न कि प्राचीन काल में रानिया कस्बे को किस नाम से जाना जाता था?
ये जाना जाता था दोस्तों राजपुर के, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। राजपुर के नाम से जाना जाता था रानिया कस्बे को, जो कि सिरसा जिले में है। आगे हरियाणा में सच्चर फॉर्मूला कब लागू किया गया था? तो ये लागू किया गया था दोस्तों एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें दोस्तों। आगे बढ़ते हैं कि बालू का टीला हरियाणा किस शहर में स्थित है? ऑप्शन है रोहतक, करनाल, कैथल, कुरुक्षेत्र। तो ये है दोस्तों कैथल में, ऑप्शन सी। ठीक है, बालू का टीला है कैथल में। आगे महाभारत में नकुल द्वारा जीते गए किन क्षेत्रों का वर्णन किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम की दृष्टि से एग्जाम में आ सकता है। इसका जवाब होगा यमुनानगर और पलवल, ऑप्शन सी। आगे है प्रश्न कि हरियाणा किन शहरों को ट्राई सिटी के नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है पंचकुला, मोहाली और चंडीगढ़ को, ऑप्शन सी। ठीक है, आगे घर घर हरियाली योजना हरियाणा में कब शुरू की गई थी? दोस्तों हर घर हरियाली योजना जुलाई 2015 में शुरू की गई थी। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए कि सन अठारह सौ अठासी में इलाहाबाद में आयोजित हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चौथे अधिवेशन में किस राष्ट्रीय नेता ने हिसार का प्रतिनिधित्व किया था? तो ये किया था दोस्तों लाला लाजपत राय ने, ऑप्शन सी। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न, नौजवान भारत सभा भिवानी की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी दोस्तों राधा कृष्ण वर्मा ने, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें। ठीक है, आगे हरियाणा में आफेड की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ छियासठ, सड़सठ, उनहत्तर या सत्तर। तो ये की गई थी दोस्तों उन्नीस सौ छियासठ में, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए हरियाणा के किस खिलाड़ी ने 2010 कॉमनवेल्थ गेम्स रेसलिंग में विश्व रिकॉर्ड बनाया था? ये बनाया था सुशील कुमार ने, ऑप्शन डी।
आगे देखिए प्रश्न, कर्णम मल्लेश्वरी का संबंध किस खेल से है? तो यह है भारोत्तोलन से, ऑप्शन बी। आगे हरियाणा किस शहर में पालतू पशु चिकित्सा केंद्र प्रशिक्षण चिकित्सालय की स्थापना की गई है? दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये की गई है पंचकुला में, ऑप्शन ए। आगे हरियाणा राज्य में अटल पेंशन योजना कब शुरू की गई थी? ये की गई थी 8 मई 2015 को, ऑप्शन बी। ठीक है। सिरसा का युद्ध कब हुआ था? सिरसा का युद्ध हुआ था दोस्तों 22 अगस्त 1320 ईस्वी में, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। याद रखें दोस्तों 22 अगस्त 1320 ईस्वी। आगे हरियाणा किस जिले को तीर्थराज के नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है दोस्तों कुरुक्षेत्र को, ऑप्शन बी इसका जवाब होगा। ठीक है। आगे हरियाणा के करनाल में किस नाम की प्रसिद्ध झील है? तो यह है दोस्तों कर्ण नाम से, ऑप्शन सी। कर्ण झील जो है दोस्तों करनाल में है, याद रखें। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, संदेश नामक समाचार पत्र किसने निकाला था? तो यह निकाला था दोस्तों पंडित नेकीराम शर्मा जी ने, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। आगे देखिए प्रश्न कि हरियाणा किस जिले में सुप्रसिद्ध धार्मिक पुस्तक महाभारत की रचना की गई थी? ये की गई थी कुरुक्षेत्र में दोस्तों, ऑप्शन डी। आगे प्रश्न, हरियाणा किस नगर में रेलवे स्टेशन स्थित नहीं है? तो दोस्तों ये नहीं है नूह में, ऑप्शन सी। यहाँ पर एक भी रेलवे स्टेशन नहीं है दोस्तों। आगे छांदस भाषा के तुरंत बाद विकसित नई भाषा कौन सी है?
तो ये दोस्तों औदिच्य, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें। ठीक है, आगे है प्रश्न कि स्वदेश दर्शन के लेखक कौन है? तो ये दोस्तों राम प्रताप, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। स्वदेश दर्शन के लेखक हैं राम प्रताप। ठीक है, आगे हरियाणा की किन दो जिलों में विशेष पर्यावरण न्यायालय स्थित है? यह दोस्तों फरीदाबाद व हिसार में, ऑप्शन ए। आगे दोस्तों हरियाणा के पंडित जसराज किस विधा के लिए प्रसिद्ध हैं? तो ये दोस्तों शास्त्रीय संगीत के लिए। पंडित जसराज जी का जन्म हिसार में हुआ था, याद रखें दोस्तों। ठीक है, और 17 अगस्त 2020 को इनकी मृत्यु हो गई थी दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, पंचकुला शहर किसके लिए प्रसिद्ध है? पंचकुला शहर जो है दोस्तों वो है बर्तनों के लिए प्रसिद्ध, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें। आगे देखिए प्रश्न, हिसार व करनाल में प्रमुख रूप से किस प्रकार का खनिज पाया जाता है? ये पाया जाता है दोस्तों सोरा, ऑप्शन ए। ठीक है, आगे है कि हांसी और तरारी के किले का निर्माण किस शासक ने करवाया था? ये करवाया था दोस्तों हेमू ने, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, याद रखें। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए कि अशोक स्तंभ की लिपि क्या है? तो ये है दोस्तों ब्राह्मी लिपि, ऑप्शन ए। और पचासवां प्रश्न देखिए, अंतिम प्रश्न दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि बाबा रामेश्वर धाम हरियाणा की शहर में स्थित है। ऑप्शन आपके पहला है बामनवास महेंद्रगढ़, बी है चुचुकवास रोहतक, सी है सिलानी गेट झज्जर या डी पातली गुड़गांव। दोस्तों बाबा रामेश्वर धाम हरियाणा के किस शहर में स्थित है? इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है, अपनी तैयारी परख लीजिए दोस्तों, कमेंट सेक्शन में आपको इसका जवाब देना है। तो दोस्तों ये आपका मॉक टेस्ट होता है कंप्लीट। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा और RS NOTES CHANNEL को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नए रोचक प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।